हेलो दोस्तों, free online teaching में आपका स्वागत है। आज हम अर्धवार्षिक परीक्षा पेपर विषय राजनीति विज्ञान कक्षा ग्यारहवीं के महत्वपूर्ण प्रश्न देखेंगे। इसके पहले के वीडियो में हमने आपको भूगोल के मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन प्रोवाइड करा दिए थे। यदि आपने इसके पहले के वीडियो को नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक पर जाकर आप देख सकते हैं। इससे पहले यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए ताकि कोई भी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो इसमें पहला क्वेश्चन है, संविधान सभा से आप क्या समझते हैं? इसके बाद प्रश्न क्रमांक दो, 1946 में गठित संविधान सभा की कोई दो विशेषताएं लिखिए। इसके बाद प्रश्न क्रमांक तीन, संविधान से क्या आशा है? इसके बाद प्रश्न क्रमांक चार, संविधान के दो कार्य लिखिए। इसके बाद देखते हैं प्रश्न क्रमांक पाँच, भारतीय संविधान सभा के सम्मुख उत्पन्न हुई प्रमुख कठिनाइयाँ लिखिए। इसके बाद प्रश्न क्रमांक छः, प्रारूप समिति के सदस्यों के नाम लिखिए। इसके बाद देखते हैं प्रश्न क्रमांक सात, भारतीय संविधान सभा को वकीलों का स्वर्ग क्यों कहा जाता है? इसके बाद देखते हैं प्रश्न क्रमांक आठ, कैबिनेट मिशन योजना क्या थी? इसके बाद देखते हैं प्रश्न क्रमांक नौ, भारतीय संविधान के प्रमुख स्रोत लिखिए। इसके बाद प्रश्न क्रमांक दस, हमारा संविधान किसके प्रति प्रतिबद्ध है तथा उसके दर्शन की झलक संविधान के किस भाग में मिलती है? इसके बाद देखते हैं प्रश्न क्रमांक ग्यारह, भारतीय संविधान में पारस्परिक निषेध का क्या अर्थ है? इसके बाद देखते हैं प्रश्न क्रमांक बारह, सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार क्या है तथा इसे एक उपलब्धि क्यों माना जाता है? इसके बाद देखते हैं प्रश्न क्रमांक तेरह, भारतीय संविधान को लोकतांत्रिक बदलाव का साधन क्यों माना जाता है? इसके बाद देखते हैं प्रश्न क्रमांक चौदह, भारतीय संविधान की कोई तीन विशेषताएं लिखिए। इसके बाद देखते हैं प्रश्न क्रमांक पंद्रह, न्यायिक पुनरावलोकन किया है। इसके बाद प्रश्न क्रमांक सोलह, भारतीय संविधान में बहुत अधिक संशोधन होने के कोई चार कारण लिखिए। इसके बाद देखते हैं प्रश्न क्रमांक सत्रह, भारतीय संविधान एक जीवंत दस्तावेज है, स्पष्ट कीजिए। इसके बाद देखते हैं प्रश्न क्रमांक अठारहवां, भारतीय संविधान में संशोधन की प्रक्रिया को संक्षेप में लिखिए। इसके बाद देखते हैं प्रश्न क्रमांक उन्नीसवां, शोषण के विरुद्ध अधिकार के अंतर्गत कौन कौन से दो प्रावधान हैं। इसके बाद देखते हैं प्रश्न क्रमांक बीसवां, मौलिक अधिकारों के नाम लिखकर किसी एक का वर्णन कीजिए। इसके बाद देखते हैं हम प्रश्न क्रमांक इक्कीसवां, कोई तीन मौलिक कर्तव्य लिखिए। इसके बाद देखते हैं प्रश्न क्रमांक बाईसवां, भारतीय संविधान में वर्णित मौलिक अधिकारों की व्याख्या कीजिए।
इसके बाद देखते हैं हम प्रश्न क्रमांक तेईसवा, भारतीय चुनाव आयोग की किन्हीं दो समस्याओं को लिखिए। इसके बाद देखते हैं प्रश्न क्रमांक चौबीसवा, अल्पसंख्यकों को प्रतिनिधित्व देने वाली प्रमुख प्रणालियाँ कौन कौन सी हैं? इसके बाद देखते हैं प्रश्न क्रमांक पच्चीसवा, भारत में चुनाव सुधार हेतु कोई दो सुझाव दीजिए। इसके बाद देखते हैं प्रश्न क्रमांक छब्बीसवा, भारतीय निर्वाचन आयोग का गठन किस प्रकार होता है? इसके बाद देखते हैं प्रश्न क्रमांक सत्ताईसवा, एकल संक्रमणीय प्रणाली को समझाइए। इसके बाद देखते हैं प्रश्न क्रमांक अट्ठाईसवां, चुनाव आयोग के कार्य लिखिए। इसके बाद देखते हैं प्रश्न क्रमांक उनतीसवां, भारतीय निर्वाचन प्रणाली के गुण अथवा विशेषता लिखिए। इसके बाद देखते हैं प्रश्न क्रमांक तीसवा, साधारण बहुमत प्रणाली एवं आनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली को उदाहरण सहित समझाइए। इसके बाद देखते हैं हम प्रश्न क्रमांक इकतीस में कुछ मोस्ट इंपोर्टेंट विकल्प देखते हैं, सही विकल्प चुनकर लिखिए। इसमें आपका पहला क्वेश्चन है, संविधान सभा का प्रथम अधिवेशन प्रारंभ हुआ था, तो इसका आंसर हो जाएगा 9 दिसंबर 1946 को। इसके बाद प्रश्न क्रमांक दो, संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष थे, तो इसका आंसर हो जाएगा डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा। इसके बाद देखते हैं प्रश्न क्रमांक तीन, भारतीय संविधान सभा में उद्देश्य कब रखा गया था, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा तेरह दिसंबर 1946 को। इसके बाद देखते हैं हम चौथा क्वेश्चन, भारतीय संविधान के निर्माण में कुल कितना समय लगा, तो इसका आंसर हो जाएगा दो वर्ष ग्यारह माह अठारह दिन। इसके बाद देखते हैं हम प्रश्न क्रमांक पाँच, भारतीय संविधान के दर्शन का प्रमुख तत्व है, तो इसका आंसर हो जाएगा उपर्युक्त सभी। इसके बाद देखते हैं हम प्रश्न क्रमांक छः, तो प्रश्न क्रमांक छः है आपका, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में जिस प्रकार का न्याय प्रदान किया गया है वह है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आर्थिक, सामाजिक, राजनैतिक। इसके बाद आपका अगला विकल्प सातवां, निम्नलिखित में किस राज्य को अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर द्वारा विशेष श्रेणी प्रदान की गई, तो इसका आंसर हो जाएगा नागालैंड। इसके बाद देखते हैं आठवां विकल्प, निम्नांकित में भारतीय संविधान को जीवंत दस्तावेज बनाते हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा उपर्युक्त सभी। इसके बाद देखते हैं नौवां विकल्प, निम्नांकित में से किसे हम एक जीवंत दस्तावेज मानते हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा संविधान को। इसके बाद देखते हैं हम दसवां, निम्नांकित में से कौन भारतीय संविधान संशोधन प्रक्रिया में शामिल है, तो इसका आंसर हो जाएगा राष्ट्रपति, संसद, राज्य विधानमंडल। इसके बाद ग्यारहवां विकल्प, भारत के संविधान में संशोधन करने की प्रक्रिया का उल्लेख किस अनुच्छेद में किया गया, तो इसका आंसर हो जाएगा तीन सौ अड़सठ। इसके बाद अगला क्वेश्चन, 230 वर्षों पुराने अमेरिकी संविधान में अभी तक कितने संवैधानिक संशोधन हुए हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा तैंतीस। इसके बाद अगला क्वेश्चन, व्यक्तित्व के उच्चतम विकास हेतु निम्नांकित में क्या परम आवश्यक है, तो इसका आंसर हो जाएगा अधिकतर। इसके बाद देखते हैं अगला क्वेश्चन, कुछ पाने की इच्छा सदैव से ही व्यक्ति की प्रेरणा स्रोत रही है, उक्त कथन नागरिक के जिस अधिकार का मूल है वह है, तो इसका आंसर हो जाएगा संपत्ति का अधिकार। इसके बाद देखते हैं हम पंद्रहवां विकल्प, किस मौलिक अधिकार को चवालीसवें संवैधानिक संशोधन द्वारा मूल अधिकारों की सूची से हटाया गया? तो इसका आंसर हो जाएगा स्वतंत्रता का अधिकार। इसके बाद देखते हैं हम सोलहवां क्वेश्चन, भारतीय राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त मुख्य चुनाव आयुक्त का कार्यकाल होता है। तो इसका आंसर हो जाएगा छह वर्ष। इसके बाद देखते हैं सत्रहवां क्वेश्चन, भारत में निर्वाचन आयोग का कार्य नहीं है। तो इसका आंसर हो जाएगा शिक्षक चुनाव। इसके बाद देखते हैं अठारहवां विकल्प, भारत के प्रथम मुख्य निर्वाचन आयोग कौन थे? तो इसका आंसर हो जाएगा सुकुमार सेन। इसके बाद अगला विकल्प उन्नीसवां, मुख्य निर्वाचन आयुक्त का वेतन किसके वेतन के बराबर होता है? तो इसका आंसर हो जाएगा सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश के बराबर। इसके बाद देखते हैं बीसवां विकल्प, निम्न में से कौन सी मतदान की एक प्रणाली नहीं है? तो इसका आंसर हो जाएगा सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार। इसके बाद देखते हैं इक्कीसवां, निम्नांकित में प्रत्यक्ष निर्वाचन प्रणाली का गुण नहीं है। तो इसका आंसर हो जाएगा बुद्धिमान लोगों की चुनाव से दूरी। इसके बाद देखते हैं बाईसवां विकल्प, भारतीय राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त मुख्य चुनाव आयुक्त का कार्यकाल होता है। तो इसका आंसर हो जाएगा छह वर्ष। इसके बाद देखते हैं हम कुछ महत्वपूर्ण खाली स्थान। तो इसमें आपका प्रश्न आएगा रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। इसमें पहला खाली स्थान है संविधान सभा का स्थायी अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को खालिस्तान को। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 11 दिसंबर 1946 को हुआ था। इसके बाद देखते हैं दूसरा खालिस्तान, संविधान सभा में उद्देश्य प्रस्ताव खालिस्तान ने प्रस्तुत किया। तो इसका आंसर हो जाएगा पंडित जवाहरलाल नेहरू। इसके बाद देखते हैं तीसरा खालिस्तान, संविधान सभा की प्रारूप समिति के अध्यक्ष खालिस्तान थे। तो इसका आंसर हो जाएगा डॉक्टर बी आर अंबेडकर। इसके बाद चौथा क्वेश्चन, संविधान निर्माण सभा के परामर्शदाता खालिस्तान थे। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी एन राव। इसके बाद देखते हैं पांचवा खालिस्तान, 19वीं शताब्दी के प्रारंभ में खालिस्तान ने प्रेस की स्वतंत्रता पर लगाए जा रहे प्रतिबंधों का विरोध किया। तो इसका आंसर हो जाएगा राजा राममोहन राय। इसके बाद छठवां खालिस्तान, ब्रिटिश सरकार के खालिस्तान ने हमारी व्यक्तिगत स्वतंत्रता के अपहरण का प्रस्ताव किया था। तो इसका आंसर हो जाएगा रोलेट एक्ट। इसके बाद देखते हैं हम सातवां क्वेश्चन, भारतीय संविधान का स्वरूप खालिस्तान रहा है। तो इसका आंसर हो जाएगा लचीला एवं कठोर। इसके बाद आठवां खालिस्तान, भारतीय संविधान निर्माता संविधान ने एक खालिस्तान बनाने के पक्षधर थे। तो इसका आंसर हो जाएगा संतुलित दस्तावेज। इसके बाद देखते हैं नौवां खालिस्तान, दुनिया में संभवतया सबसे अधिक व्यापक अधिकार खालिस्तान के नागरिकों को मिले हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा दक्षिण अफ्रीका। इसके बाद दसवां खालिस्तान, अधिकार और खालिस्तान एक ही सिक्के के दो पहलू हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा कर्तव्य। इसके बाद ग्यारहवां क्वेश्चन, मुख्य निर्वाचन आयुक्त की पदच्युति संसद द्वारा खालिस्तान प्रस्ताव पारित करते संभव है। तो इसका आंसर हो जाएगा महाभियोग।
इसके बाद बारहवां खालिस्तान, जिन व्यक्तियों को मताधिकार प्राप्त होता है उन्हें खालिस्तान कहा जाता है, तो उनको क्या कहा जाता है? मतदाता। इसके बाद देखते हैं एक शब्द या वाक्य में उत्तर। तो इसमें पहला क्वेश्चन है, किस देश का संविधान यह सुनिश्चित करता है कि सरकार गरीब एवं अनाथ बालकों की देखभाल करे? तो इसका आंसर हो जाएगा इंडोनेशिया। इसके बाद देखते हैं हम दूसरा प्रश्न, संविधान सभा में कांग्रेस को कुल कितने प्रतिशत सीटें प्राप्त थी? तो इसका आंसर हो जाएगा बयासी प्रतिशत। इसके बाद देखते हैं तीसरा क्वेश्चन, संविधान सभा में प्रमुख रूप से कितनी कमेटियां या समितियां थीं? तो इसका आंसर हो जाएगा पंद्रह। इसके बाद चौथा क्वेश्चन, क्रिप्स मिशन भारत कब आया? तो इसका आंसर हो जाएगा 1942 में। इसके बाद पांचवा क्वेश्चन, संविधान को अंगीकार करने का प्रमुख कारण क्या था? तो इसका आंसर हो जाएगा सत्ता को निरंकुश होने से रोकना। इसके बाद देखते हैं छठवां क्वेश्चन, 1985 में अनौपचारिक रूप से संविधान बनाने का पहला प्रयास किस बिल से हुआ? तो इसका आंसर हो जाएगा कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया बिल। इसके बाद सातवां क्वेश्चन, किस संवैधानिक संशोधन द्वारा मताधिकार की आयु 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष की गई? तो इसका आंसर हो जाएगा इकसठवें संवैधानिक संशोधन द्वारा। इसके बाद देखते हैं आठवां क्वेश्चन, भारतीय संविधान में बयालीसवां संवैधानिक संशोधन कब हुआ? तो इसका आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ छिहत्तर को। इसके बाद देखते हैं नौवां क्वेश्चन, कौन से अधिकार व्यक्ति के बौद्धिक, नैतिक एवं आध्यात्मिक विकास में सहायक होते हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा मौलिक या मूल अधिकार। इसके बाद देखते हैं हम दसवां क्वेश्चन, राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग का गठन किस वर्ष में किया गया? तो इसका आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ तिरानवे। इसके बाद ग्यारहवां क्वेश्चन, निवारक नजरबंदी की अधिकतम अवधि क्या है? तो इसका आंसर हो जाएगा तीन माह है। इसके बाद बारहवां क्वेश्चन, मानवाधिकारों का सार्वभौमिक घोषणा पत्र कब लागू हुआ? तो इसका आंसर हो जाएगा 10 दिसंबर 1948 को। इसके बाद तेरहवां क्वेश्चन, गुप्त मतदान प्रणाली कहाँ सफल हो सकती है? तो इसका आंसर हो जाएगा बड़े राज्यों में। इसके बाद देखते हैं चौदहवां क्वेश्चन, चुनाव आयोग एक कैसी संस्था है? तो इसका आंसर हो जाएगा संवैधानिक संस्था। इसके बाद देखते हैं पंद्रहवां क्वेश्चन, गुप्त मतदान प्रणाली कहाँ सफल हो सकती है? तो इसका आंसर हो जाएगा बड़े राज्यों में। इसके बाद देखते हैं हम कुछ महत्वपूर्ण सही जोड़ियां। तो इसमें पहला क्वेश्चन है, कैबिनेट मिशन का भारत आगमन कब हुआ था? 24 मार्च 1946 को। दूसरा, महात्मा गांधी द्वारा संविधान सभा की मांग हुई थी उन्नीस सौ बानवे में। तीसरा, सफल राष्ट्रीय आंदोलन के बाद संविधान निर्माण कहाँ कहाँ हुआ था? अमेरिका, भारत तथा दक्षिण अफ्रीका। इसके बाद चौथा क्वेश्चन, अमेरिकी संविधान कब हुआ था? अठारहवीं शताब्दी के उत्तरार्ध में।
इसके बाद पांचवा क्वेश्चन, अनुच्छेद 370 संबंधित था जम्मू कश्मीर से। इसके बाद छठवां, संविधान समीक्षा आयोग कब हुआ था? वेंकटचलैया में। इसके बाद सातवां, मौलिक अधिकार क्या होता है? भारतीय संविधान का भाग तीन। इसके बाद आठवां, भारत के चुनाव आयुक्त कहाँ हुआ था? अशोक लवासा तथा सुशील चंद्र। यदि वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और यदि आप इन क्वेश्चनों को अच्छे से तैयार कर लेते हैं तो ये आपकी अर्धवार्षिक परीक्षा के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है।